Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको सभी सब्जेक्ट के वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल मिलते हैं और सिर्फ के ट्वेल्व सेगमेंट ही नहीं, चाहे आप आईआईटी देखिए, नीट देखिए, कुछ भी पढ़ना हो magnet brains पर आपको सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। Magnet brains पर ऐसा नहीं होता है कि दो चैप्टर हम लोग आपको फ्री में देने के बाद हम आपसे कोई फी चार्ज करते हैं या आपसे कोई सब्सक्रिप्शन की मांग करते हैं। ठीक है, आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Non-Conventional Energy Sources के बारे में। प्रीवियस वीडियो में हमने कन्वेंशनल sources of energy के बारे में पढ़ा, जिसमें हमने कोल, पेट्रोलियम इनके बारे में देखा और इनके डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में देखा कि कहाँ कहाँ ये है। मैप वर्क इस चैप्टर का बचा है जो कि आपको एकदम एंड में मिल जाएगा, एक ही वीडियो में हम सब कुछ सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, Non-Conventional Energy Sources क्या है? ये बेसिकली कुछ नए सोर्सेज हैं, नए हैं और रिन्यूएबल मतलब क्लीन सोर्सेज है। जैसे एनर्जी हम कहाँ से, सूर्य है ना, देन कहाँ से ले सकते हैं हम, एक तो हमारे हो गए, ठीक है, सूरज दादा हो गए हैं, हवा के सहारे, हाइड्रोथर्मल, बायोमास, बहुत सारे सोर्सेज हैं जिन्हें कि हम एक एक करके अच्छे से समझेंगे। न्यूक्लियर वाला है, ठीक है, न्यूक्लियर वाला भी हमें देखना है। So fossil fuels, fossil fuel sources such as coal, petroleum, natural gas and nuclear energy use exhaustible raw materials. ठीक है, ये जो अगर हम लोग देखते हैं कोल, पेट्रोलियम, अगर हम देखें न्यूक्लियर एनर्जी नहीं, अगर हम कोल, पेट्रोलियम और ये सारी चीजें देखें तो ये एग्जॉस्टेबल रॉ मटेरियल्स को एक तरीके से यूज करते हैं। एक दिन कोल खत्म हो जाएगा, एक दिन पेट्रोलियम खत्म हो जाएगा, ये सारी चीजें एक ना एक दिन बिल्कुल खत्म होनी ही होनी है। लेकिन sustainable energy sources are the only renewable sources like solar, wind, hydrothermal and biomass. लेकिन कुछ एनर्जी सोर्सेज ऐसे होते हैं जो कि सस्टेनेबल है, जो कि सालों साल से चले आ रहे हैं और जो कि कभी खत्म नहीं होंगे। जैसे वही सूरज दादा की एनर्जी से हम लोग क्या करेंगे, हम हमेशा उसमें बिजली का उत्पादन कर सकते हैं। हवा हमेशा चलेगी, हम विंडमिल के थ्रू एनर्जी क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, सो ये कुछ वेस्ट हमेशा जनरेट होगा, तो वेस्ट के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, वेस्ट के थ्रू हम लोग एनर्जी जनरेट कर सकते हैं। तो कुछ सस्टेनेबल सोर्सेज हैं, कुछ सस्टेनेबल सोर्सेज हैं जिनका खत्म होने का हमें डर नहीं है और जो कि इको फ्रेंडली है, जो कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली है। ठीक, These energy sources are more equitably distributed and environmental friendly. The non-conventional energy sources will provide more sustained, eco-friendly, cheaper energy after the initial cost is taken care of. अब ये जो non conventional source of energy है, इनमें एक बार के लिए तो रुपए लगता है। अगर आपने मान लो सोलर प्लेट लगाई है तो एक बार के लिए इन प्लेट का कॉस्ट तो आएगा, आपको अच्छा आएगा, लेकिन एक बार ये प्लेट इंस्टॉल होने के बाद में आपका जो खर्चा है वो कम आएगा। वहीं अगर हम लोग कन्वेंशनल सोर्सेज में देखें तो ठीक है, कन्वेंशनल सोर्सेज में नॉन कन्वेंशनल के मुकाबले कम रुपए लग रहे हैं, लेकिन उसमें बार बार लग रहे हैं ना, बार बार कोल लेना पड़ेगा, बार बार पेट्रोलियम लेना पड़ेगा। हम थोड़ा थोड़ा करके ले रहे हैं तो इसलिए कम रुपए लग रहे हैं। और इनमें क्या होता है, अब विंडमिल इंस्टॉलेशन में बहुत ज्यादा रुपए खर्च होते हैं, लेकिन वो रुपए एक बार खर्च होते हैं, उसके बाद में उसे मेंटेन वगैरह करने में इतना ज्यादा खर्चा नहीं है, तो एक बार का खर्चा है, उसके बाद में खर्चा इतना ज्यादा नहीं है। ठीक है, क्लियर है। नाउ अब हम एक एक करके इनको समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे न्यूक्लियर Energy Sources के बारे में। ठीक है, न्यूक्लियर Energy Sources को हम समझेंगे। Nuclear energy has emerged as a viable source in recent times. Important minerals used for generation of nuclear energy are uranium and thorium. Nuclear energy एक तरीके से हम लोग देख रहे हैं आज के टाइम में न्यूक्लियर एनर्जी एक बहुत प्रोमिनेंट है। ठीक है, जो पूरे वर्ल्ड की जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है ना, उसमें न्यूक्लियर एनर्जी का एक बहुत बड़ा रोल है। हर देश, सारे देश न्यूक्लियर एनर्जी पे फोकस कर रहे हैं यहाँ पे। अब न्यूक्लियर एनर्जी दो मिनरल्स पे बेस्ड है, न्यूक्लियर एनर्जी दो इंपॉर्टेंट मिनरल्स पे बेस्ड है, वो है यूरेनियम और थोरियम। ठीक है, इन दोनों का होना आवश्यक है अगर आपको न्यूक्लियर एनर्जी से आपको अगर बिजली बनाना करना है तो। ठीक, Uranium deposit occur in Dharwar rocks. Geographically, uranium ores are occurs to in several location among the Singhbhum copper belt. ठीक है, ये जो सिंघुम कॉपर बेल्ट है, यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे हमें यूरेनियम देखने को मिलता है। सिंघुम कॉपर बेल्ट मैंने आपको बताया था कहाँ पे है, आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन करोगे कौन से स्टेट में है। ठीक है, it is also found in Udaipur, Alwar, Jhunjhunu district of Rajasthan, Durg district of Chhattisgarh, Bhandara district of Maharashtra, Kullu district of Himachal Pradesh. इन जगह पे और हमें यूरेनियम देखने को मिलता है, चाहे उदयपुर हो, अलवर हो, यहाँ पे हमें और क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे हमें और यूरेनियम देखने को मिलता है। Thorium is mainly obtained from monazite and limonite in, uh, ilmenite in the beach sands along the coast of Kerala and Tamil Nadu. अब जो थोरियम है वो कहाँ मिलता है, वो कोस्ट में मिल रहा है हमें केरला और तमिलनाडु की। ठीक है, world richest monazite deposit occur in Palakkad and Kollam district of Kerala, near Visakhapatnam in Andhra Pradesh and Mahanadi river, Mahanadi river delta in, in Odisha. ठीक है, तो जो रिचेस्ट मोनोजाइट है, रिचेस्ट मोनोजाइट मतलब जो वर्ल्ड का एकदम जो प्रीशियस मोनोजाइट है वो इंडिया में है, बिल्कुल है, केरला में है, वो केरला की कोस्ट में कोलकम डिस्ट्रिक्ट्स वगैरह में हमें देखने को मिलता है। साथ ही साथ विशाखापट्टनम और महानदी में भी, ओडिशा में भी देखने को मिलता है। ओडिशा बहुत इंपॉर्टेंट है मिनरल्स के टर्म्स में। ओडिशा में हमें जब हम लोग मैप वर्क करेंगे इस चैप्टर का होने के बाद में, तो ओडिशा में आपको बहुत सारी चीजें मार्क करनी है। ओडिशा एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट है। ठीक है, Now, Atomic Energy Commission was established in 1948. Progress could be made only after the establishment of Atomic Energy Institute at Trombay in 1954.
अब देखो, which was renamed as Bhabha Atomic Research Centre in 1967। Atomic energy commission सबसे पहले स्टैब्लिश किया गया था 1948 में स्टैब्लिश किया था, क्योंकि न्यूक्लियर एनर्जी को मैनेज करना, इनको रेगुलेट करना, सारी चीज़ें करना, न्यूक्लियर एक बहुत ज़्यादा एक तरीके से देखे तो खतरा भी है ना, तो उसे आपको मैनेज भी करना है। और फिर इंटरनेशनल एरिना में आप लोग रह रहे हो तो एनर्जी आप लोग न्यूक्लियर को सिर्फ एनर्जी के पर्पज़ पे यूज़ कर रहे हो, ऐसा तो नहीं कि आप उसे हथियार औजार बनाने लगे, तो बहुत सारा एक इंटरनेशनल डोमेन, एक इंटरनेशनल एस्पेक्ट भी होता है। तो ये बॉडी बनाई गई न्यू एटॉमिक एनर्जी कमीशन, ये 1948 में बनाई गई और इनका एस्टैब्लिशमेंट का बेसिकली पर्पस क्या था, इसका पर्पस ये था कि ये थोड़ा सा जो न्यूक्लियर एनर्जी है इसका कहाँ प्लांट होना चाहिए, इसे थोड़ा सा रेगुलेट करना। और इस बॉडी के आने के बाद में क्या हुआ, चीज़ें थोड़ी सी और सिस्टमेटिक होने लग गई। ठीक है, Atomic Energy Institute at Trombay, it was renamed as Bhabha Atomic Research Centre in 1967, Trombay Bombay के पास में, ठीक है। एंड then उसको क्या नाम चेंज करके बाद में क्या कर दिया इस इंस्टीट्यूट का, बाबा बाबा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में इसका 1967 में नाम चेंज कर दिया गया। अब इंपॉर्टेंट न्यूक्लियर प्रोजेक्ट्स कहाँ कहाँ पे, तारापुर महाराष्ट्र जो जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, तारापुर महाराष्ट्र सबसे इंपॉर्टेंट न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट है। Then Rawatbhata near Kota Rajasthan, Kalpakkam Tamil Nadu, ठीक है, then Uttar Pradesh, then Gujarat, ठीक है, काकरप्पा इन गुजरात, ठीक है, कर्नाटका में भी है कायगा इन कर्नाटका। तो इनको हम लोग क्या करेंगे, इनको हम लोग एक बार मैप पे मार्क कर लेंगे, जैसे ये चैप्टर कंप्लीट होगा हम लोग आपका मैप वर्क करने ही वाले हैं, ठीक है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है लेकिन वो तारापुर है महाराष्ट्र का। क्लियर है, ये चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। अब बारी आती है सोलर एनर्जी की, ठीक है। अब हम सोलर एनर्जी को समझ लेते हैं। Sun rays are tapped in photovoltaic cells and can be converted into energy known as solar energy. The two effective process considered to be very effective to, to tap solar, uh, to tap solar energy are photovoltaic and solar thermal technology. ठीक है, अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ये जो आप प्लेट्स वगैरह देख रहे हो, इन प्लेट्स में ये जो सनरेज है इनको टैप कर लिया जाता है, इनको रोक लिया जाता है, और फिर इन यहाँ पे जो सनरेज है यहाँ पे टैप हो जाती है, उससे हम लोग क्या करते हैं, उससे एनर्जी का प्रयोग करते हैं। सूरज की किरणें हमेशा मिलेगी, सूरज दादा हमेशा उगेंगे, किरणें यहाँ पे आएगी, इनको हम इन प्लेट्स पे टैप कर लेंगे और इससे एनर्जी प्रोड्यूस होगी। तो ये एवरग्रीन इलाज है कि नहीं? बिल्कुल एवरग्रीन इलाज है, यहाँ पे कोई समस्या नहीं है, ठीक है। Then solar thermal technology has some relative advantages over all other non-renewable energy sources. It is a cost competitive, environment friendly and easy to construct. अब ये जो सो, सोलर एनर्जी जो है इसका एडवांटेज है जो और भी अदर है, लाइक विंड को देख लो या हम न्यूक्लियर वाले को देख लो, क्योंकि न्यूक्लियर में भी क्या है, बहुत सेंसिटिव होते हैं उनके रिएक्टर्स वगैरह, ठीक है, वो कहीं गिर ना जाए, कोई मतलब न्यूक्लियर का एक दाना भी मतलब ऐसा रहता है, एक बूंद भी वो नहीं गिर जाए, तो क्योंकि बहुत सेंसिटिव होते हैं, बहुत संभाल के रखना पड़ता है। अब अगर हम सोलर प्लेट्स वगैरह को देखें तो इनमें इतने ज़्यादा रुपए भी नहीं लगते, न्यूक्लियर प्लांट में तो हमें बहुत ज़्यादा रुपए लगते हैं, लेकिन अगर हम सोलर प्लेट में देखें तो रुपए लगते लेकिन इतने ज़्यादा नहीं लगते हैं, कॉस्ट इफेक्टिव होते हैं, कुछ नहीं है, लाइफ टाइम तक हमें बिजली मिलती रहेगी, ठीक है, बस एक बार प्लेट इंस्टॉल कर दो। इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी है, न्यूक्लियर वाले में भी कहीं ना कहीं वो इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचा ही देता है। Solar energy 7% more effective than coal और oil based plant and 10% more effective than nuclear plant. चाहे न्यूक्लियर ले लो चाहे ऑयल एंड पेट्रोलियम ले लो, सबसे ज्यादा इफेक्टिव क्या है, सबसे ज्यादा इफेक्टिव इनमें सोलर एनर्जी है। It is generally used more appliances in heater, crop dryers, cookers etcetera. अच्छा, कुछ कुछ, अ, जो आप, आप लोग अप्लायंसेज भी देखते होंगे वो लोग भी सोलर एनर्जी से चल जाते हैं, लाइक कुकर वगैरह है ना, वो लोग भी कुछ कुछ अप्लायंसेज ऐसे होते हैं, अ, ड्रायर्स वगैरह जो कि डायरेक्ट सोलर एनर्जी से चल जाते हैं। एक तो वो हम लोग सोलर, अ, सोलर एनर्जी का एक तो वो यूज़ होता है कि कुछ कुछ अप्लायंसेज डायरेक्टली सूरज की किरणों से चल जाते हैं एंड then हमारे घर में बिजली भी आ सकती है। The western part of India has greater potential for development of solar energy, uh, solar energy in Gujarat and Rajasthan. जो गुजरात, गुजरात और राजस्थान वाला क्षेत्र है, अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, अगर हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे वैसे भी कच्छ वगैरह, रन ऑफ कच्छ है, यहाँ पे वैसे भी थार डेजर्ट है आपका, तो यहाँ पे वैसे भी सूरज की किरणें बहुत ज़्यादा होती है, बिजली की समस्या भी दूर हो जाएगी, तो यहाँ पे सोलर एनर्जी बहुत अच्छे से काम कर सकती है, ठीक है, क्लियर है, ये वाली चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। अब बारी आती है विंड एनर्जी की। Wind energy is absolutely pollution free, inexhaustible source of energy. The mechanism of energy conversion from blowing wind is simple. The kinetic energy of wind through turbines is converted into an electric energy. ठीक है, ये विंड एनर्जी है, ये भी एक परमानेंट सोर्स है, हवा के जरिए यहाँ पे नीचे वो रहता है, हवा के जरिए यहाँ पे जो एनर्जी आती है उसको हम बिजली में कन्वर्ट कर लेते हैं। ठीक है, ये चीज समझ में आई। और ये भी लाइफ टाइम हमारे पास रहने वाला है, क्योंकि हवा तो हमेशा चलेगी ना, मतलब ये भी एक हम लोग देखें तो लॉन्ग रन में चलने वाली एनर्जी है। The permanent wind system, the trade winds, westerlies and the seasonal winds like monsoon have used for the source of energy. अब आपने अलग-अलग विंड सिस्टम पढ़े, मानसून विंड, वेस्टर्लीज, ईस्टर्लीज, ये आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़े। तो ये विंड्स क्या है, ये विंड्स कहीं, ये विंड्स के सहारे हम, ये विंड्स के सहारे ये जो विंड एनर्जी अच्छा खासा काम कर सकती है। ठीक है, Beside these local winds, land and sea breeze can also use to produce electricity. India has already started generating the wind energy. In Rajasthan, Gujarat, Maharashtra and Karnataka, favorable, favorable condition for wind energy exists.
इंडिया ने विंड एनर्जी पे काम करना शुरू कर दिया है और राजस्थान, गुजरात, कर्नाटका, महाराष्ट्र यहाँ पे देखें तो यहाँ पे फेवरेबल कंडीशन हमें देखने को मिलती है, ठीक है। Then tidal and wave energy. अब टाइडल एंड वेव एनर्जी मतलब ओशन, पानी के अंदर भी तो हम लोग देख रहे हैं, आपने डैम्स वगैरह देखे हैं, ठीक है, पानी से भी तो हम लोग एनर्जी, पानी से भी तो एनर्जी बन जाती है, ठीक है। ओशंस में भी हम लोग देख रहे हैं कि इन वेव्स, इन टाइड्स में एनर्जी होती है, हम इसको हम लोग एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। Ocean currents are the store house of infinite energy. Since the beginning of seventh and eighteenth century, seventeenth and eighteenth century, persistent effort, persistent efforts were made to create a more efficient energy system from ceaseless tidal wave and ocean currents. ठीक है, जो tidal waves, जो ऐसे ऊपर जो waves आती है, उन tidal waves में बहुत एनर्जी आती है, तो उन waves से क्या करना है, उन waves से हमको एनर्जी बना लेनी है, ठीक है। वहां पे भी बहुत ज्यादा एनर्जी है। और ओशनिक करंट्स मतलब जो समुद्र के जो समुद्र में जो पानी बह रहा है वो, ठीक है। तो इनमें क्या है, इनमें एनर्जी है, अब इस एनर्जी को कन्वर्ट करने की बात की गई है, ठीक है। Large tidal waves are known to occur along the west coast of India. Hence India has great potential for development of tidal energy along the coast, but but far but far these have not been utilized. ठीक है, इंडिया में अगर आपने देखा होगा तो ओशन, हमारी जो ओशनिक बाउंड्री है वो अच्छी खासी है, जिसमें वेस्टर्न कोस्ट पे तो अच्छे से अभी डेवलपमेंट हुआ भी नहीं, तो इंडिया के पास बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है वो इस टाइडल एनर्जी को यूटिलाइज करने का, जो कि अभी तक हमने यूटिलाइज नहीं किया है, ठीक है। नाउ बारी आई है जियोथर्मल एनर्जी। अब अर्थ के अंदर भी तो हम लोग देखते हैं, अर्थ के अंदर आपने जब अर्थ का स्ट्रक्चर पढ़ा तो अर्थ के अंदर भी तो गर्मी होती है, उस गर्मी से भी तो हम बिजली बना सकते हैं, उस गर्मी से भी तो हम लोग एनर्जी में उसे कन्वर्ट कर सकते हैं, है ना। When the magma from the interior of earth come out on the surface, tremendous heat is released. This heat can be successfully tapped and converted into electrical energy. ठीक है, यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे जो अर्थ की यहाँ पे भी अच्छी खासी गर्मी रहती है। अब जब मैंने आपको पेट्रोलियम वाला बताया था, है ना, पेट्रोलियम और गैस वाला नहीं बताया था, नीचे से जब कन्वेंशनल करंट आता है तो पेट्रोलियम गैस में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि अर्थ के अंदर भी गर्मी रहती है। अब ये जो गर्मी हम इसे टैप करके और ये जो है यहाँ से हम हमने बिजली बना दी, तो एक ये जियोथर्मल एनर्जी है, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है और एकदम इको फ्रेंडली सोर्स है जो कि हमेशा चलता रहेगा। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कोई चीज़ें हमें चीज़ें हमें क्या है खत्म होने का डर है। जैसे कोल और पेट्रोलियम का हमें हमेशा डर है कि कोल एक ना एक दिन खत्म होगा, पेट्रोलियम एक ना एक दिन खत्म होना ही है। Apart from this, the hot water and the gushes out gushes out through the geyser well is also used is also used in generation of thermal energy. It is popularly known as geothermal energy. ठीक है, इंडिया में भी बहुत सारी जगह ऐसे जैसे गर्म पानी है, ठीक है, आपने गर्म पानी के कुंड सुनोगे नॉर्थ इंडिया में, अगर आप लोग वहां जाएंगे, हम लोग अगर गंगा जी वगैरह में भी पता है बहुत सारी जगह, गंगोत्री वगैरह ऐसी जगह है जहाँ पे एकदम गर्म पानी ही रहता है, ठीक है, उस नदी का एकदम गर्म पानी। तो ये जो हॉट वाटर है, ठीक है, हॉट वाटर है, ये जो गर्म पानी का ये जो कुंड है, इससे भी हम लोग एनर्जी बना लेते हैं। और ये नॉर्थ इंडिया में जो वहाँ पे नदियाँ हैं वहाँ पे अच्छा खासा पोटेंशियल है, तो वहाँ से हम लोग क्या कर सकते कर सकते हैं, लाइक हिमाचल प्रदेश वगैरह में हम लोग ये जो गर्म पानी है इससे हम लोग एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। Now this energy is now considered to be one of the key one of the key energy sources which can be developed as an alternative source. The hot spring and the geysers are being used since medieval period. In India, a geothermal plant have, have been commissioned at Manikaran in Himachal Pradesh. Bioenergy refers to energy derived from bio, ठीक है, ये जो है ये बायो एनर्जी यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक। ये जो है यहाँ पे हमने क्या देखा, यहाँ पे हमने ये देखा कि इंडिया में जो हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश में ये जो मणिकरण जो जगह है हिमाचल प्रदेश में, वहाँ ये जो गर्म पानी है इससे एनर्जी बनाने का एक ये ऑलरेडी कमीशनड है, यहाँ पे ऑलरेडी गवर्नमेंट काम कर रही है। मिडिवल टाइम्स वगैरह में देख रहे थे आपने वो गर्म पा, पानी के वो फुव्वारे वगैरह चलते थे तो वो लोग उसका आनंद लेते थे। आज के टाइम में हमारे पास टेक्नोलॉजी है, तो इस टेक्नोलॉजी को क्या करना है, इस टेक्नोलॉजी को यूज करना है एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। देन बारी आती है यहाँ पे बायो एनर्जी, ठीक है। अब बायो एनर्जी क्या है? बायो एनर्जी मतलब बायोलॉजिकल प्रोडक्ट से, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट से हम लोग क्या कर रहे हैं, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट से हम लोग एनर्जी बना रहे हैं। Biological product से, biological products in the sense कैसे, जो वेस्ट रहता है, जो इंडस्ट्रियल वेस्ट है, जो घर का कूड़ा कचरा है, ये एक जगह हम डंप करते हैं, उस वेस्ट में ऑलरेडी एनर्जी है, उस वेस्ट को हम खराब क्यों करें, ठीक है। उस वेस्ट से हम लोग एनर्जी बना लेते हैं, उस वेस्ट का कुछ ना कुछ उपयोग तो होना चाहिए। So bioenergy is a potential source of energy conversion. It can be converted into electrical energy, heat energy और गैस फॉर कुकिंग। या आपने देखा होगा कि जो हम जो काऊ का जो गोबर वगैरह रहता है, ठीक है, उसमें भी एक पोटेंशियल होता है। उसमें आपने ये सुना होगा कि वो सिलेंडर को रिप्लेस कर सकता है, आपने गोबर गैस जिसे हम हिंदी में कहते हैं, ठीक है, तो वो भी कहीं ना कहीं एक एनर्जी का काम कर रहा है। तो इन्वायरमेंट में बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जिससे जिसका कि हम उसे एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे इंडस्ट्रियल वेस्ट को ही हम क्या कर सकते हैं, इंडस्ट्रियल वेस्ट को ही हमने बायो एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया, उसी से हम लोग क्या कर रहे हैं, उसी से हमने बिजली बनाना शुरू कर दिया। It also process the waste and garbage and produce energy. This will improve the economic life of rural areas in developing countries, reduce environmental pollution, enhance self reliance and and reduce pressure on fuel woods, ठीक है। रूरल इंडिया में वही कि जो काऊ का डंक वगैरह रहता है, इन सबसे क्या है, इन सबसे एनर्जी प्रोड्यूस हो सकती है। हम लोग इसे खेत में क्या करते हैं, खाद का काम करता है, ठीक है, खेत में खाद का काम भी करता है, तो इनमें बहुत पोटेंशियल है। तो हम लोग देख रहे हैं कि लकड़ी काट के अगर गांव में वो चूल्हा जला रहे हैं या ऐसा कुछ कर रहे हैं, तो इसकी जगह हम लोग बायो एनर्जी को वहां पे बायो एनर्जी को हम वहां पे प्रमोट कर सकते हैं। तो इससे फ्यूल वुड्स भी बचेगा और साथ साथ में एक अच्छा सोर्स ऑफ एनर्जी रहेगा। One of such project converting municipal waste into energy is Okhla in Delhi. एक दिल्ली में एक प्रोजेक्ट चल रहा है जिसमें म्यूनिसिपल वेस्ट को एनर्जी में कन्वर्ट, जो ठीक है, जो वहाँ का जो म्यूनिसिपल वेस्ट जो कचरा कलेक्ट किया जाता है उससे एनर्जी बनाना है, वो दिल्ली में ओखला में चल रहा है। क्लियर है? तो ये वाला पॉइंट आपको एग्जाम में लिखना है, बायो एनर्जी का आएगा तो ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाएगा। क्लियर, समझ में आ गया?
ठीक है, तो इसी के साथ में हमारा non conventional sources of energy होता है खत्म। नॉन कन्वेंशनल और conventional source of energy important है लॉन्ग आंसर के पर्सपेक्टिव में, तो आप इनको इस तरीके से याद कीजिएगा। ऐसा आ सकता है राइट शॉर्ट नो, शॉर्ट नोट में भी आ सकता है कि सोलर एनर्जी पे लिखो, या लॉन्ग आंसर्स में आ सकता है कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल का डिस्टिंग्विश करो, या फिर non conventional sources of energy के बारे में एक ब्रीफ डिस्कशन, एक ब्रीफ आप उसे एक्सप्लेन करो। तो ये लॉन्ग आंसर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आप इनको प्रिपेयर कर लीजिएगा। ठीक है, इसी के साथ में non conventional source of energy हमारा होता है समाप्त। नेक्स्ट टॉपिक में मिलेंगे। नेक्स्ट टॉपिक हमारा वैसे भी चैप्टर का आखिरी टॉपिक होने वाला है। सो magnet brains के वीडियोस आप लोग यूट्यूब से तो एक्सेस कर ही सकते हैं, बट बहुत बार ये होता है कि आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते हैं, तो इसका सोल्यूशन भी magnet brains लेके आया है, वो है magnet brains की वेबसाइट। Magnet brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली आप लोग गूगल पे जाइए, गूगल पे आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च पर क्लिक कर देंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको यहाँ पे नजर आएगा जो अभी आपको दिख रहा है। यहाँ पे तमाम तरीके के कोर्सेज होंगे, I I T NEET, spoken English, Hindi medium, English medium, आपको जिस चीज़ की पढ़ाई करनी हो आप उस चीज़ की पढ़ाई कर सकते हैं। सपोज कीजिए कि आप जाते हैं CBSE इंग्लिश मीडियम में, तो जैसे ही आप CBSE इंग्लिश मीडियम को टच करेंगे, यहाँ पे CBSE इंग्लिश मीडियम के सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोज आपको नजर आ जाएंगे। अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्लास 12th का Geography नजर आएगा। और सपोज कीजिए कि आप क्लास 12 Geography पर क्लिक करते हैं, तो जैसे ही आप क्लास 12 Geography पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लास 12 Geography के आपको वीडियोस दिखेंगे जो कि ncert बुक के अकॉर्डिंग होंगे आपकी, ठीक है, जो कि आपके ncert बुक के अकॉर्डिंग होंगे, चैप्टर वाइज फॉर्मेट में अरेंज होंगे एंड चैप्टर वाइज में भी टॉपिक वाइज अरेंज होंगे। सो आपके ऊपर है, अगर आप यूट्यूब से कंफर्टेबल है तो यूट्यूब से पढ़िए, लेकिन अगर आपको यूट्यूब पे वीडियोस ढूंढने में बहुत समस्या जा रही है तो magnet brains की वेबसाइट के माध्यम से आप इन वीडियोस को आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। और इससे भी अच्छा उपाय बताता हूँ, magnet brains का ऐप डाउनलोड कर लो प्ले स्टोर से, वहां से आप और अच्छे से इन वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, magnet brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे क्लास केजी से लेके क्लास 12 तक पढ़ाया जाता है और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। सो ज़्यादा से ज़्यादा आप इन वीडियोस को शेयर कीजिए, magnet brains के बारे में बताइए, अपने स्कूल, कॉलेज, इंस्टीट्यूशन, भाई बहनों को बताइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।